देखिए साहब, इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जामिनेशन के स्टूडेंट्स के लिए फिजिक्स में हम एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है विद्युत धारा के अनुप्रयोग, यानी कि एप्लीकेशंस ऑफ इलेक्ट्रिक करंट। इसे हम एक और चैप्टर के नाम से जान सकते हैं, विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव, यानी कि heating effect of electric current के भी नाम से जानेंगे, क्योंकि सारा टॉपिक आपको सिमिलर पढ़ना है। तो ये हम चैप्टर आज आपके लिए स्टार्ट कर रहे हैं, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ध्यान से और लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अगर इस वीडियो को आपने देख लिया तो जितने भी थ्योरेटिकल लेवल के क्वेश्चंस बनेंगे सारे के सारे आप इस वीडियो को देखने के बाद इस चैप्टर से कर पाएंगे, इसलिए इसे लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इससे पहले अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आप देख रहे हैं हमारा चैनल Pandey ji Technical, मैं हूं आपका दोस्त रोशन पांडे। आइए हम इस थियोरेटिकल लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और विद्युत धारा के अनुप्रयोग के चैप्टर के सबसे पहले टॉपिक को डिस्कस करते हैं। सबसे पहला टॉपिक आपके स्क्रीन पे है विद्युत ऊर्जा। ठीक है, विद्युत ऊर्जा क्या होती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी क्या होती है, ये सबसे पहले डिस्कस करते हैं। तो देखिए साहब, विद्युत ऊर्जा जो होती है वो एक प्रकार की ऐसी ऊर्जा होती है जो किसी चालक में विद्युत आवेश के प्रवाहित होने में व्यय होती है। यानी कि किसी भी कंडक्टर में इलेक्ट्रिक चार्ज के फ्लो होने के कारण जो व्यय ऊर्जा होती है उसे हम विद्युत ऊर्जा कहते हैं। ठीक है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी कहते हैं। तो आई बात समझ में? इतना चीज़ आप ध्यान रखेंगे कि विद्युत ऊर्जा का अर्थ उस ऊर्जा से है जो किसी चालक में विद्युत आवेश के प्रवाहित होने में व्यय होती है। तो इसके संबंध में आप इतनी चीज़ें ध्यान रख सकते हैं। अब आता है बात कि हम फॉर्मूला इससे संबंधित कैसे याद करेंगे। तो देखिए, फॉर्मूला होता है W बराबर V into Q, जहां W को हम विद्युत ऊर्जा से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पे हम कुछ कथन लिखेंगे थ्योरेटिकल चीज़ों के रूप में कि यदि किसी चालक के सिरों के बीच का विभवांतर भी है तथा आवेश यानी कि चार्ज Q हो, तो चालक में के एक दूसरे के सिरे में लगाया जाता है, यानी कि के चालक के एक सिरे से दूसरे सिरे तक ले जाया जाता है, तो ऐसा करने में V into Q कार्य करना पड़ेगा। अतः किसी अतः किया गया जो कार्य होगा या व्यय हुई ऊर्जा जो होगी वो W बराबर V into Q के बराबर होगी। ठीक है, अब आप जानते हैं कि V into Q बराबर I into T, आप एक फॉर्मूला टेंथ क्लास में पढ़े होंगे। तो इस Q की जगह पे हम I into T put कर देते हैं, तो फाइनली W बराबर आ जाएगा V into I into T। ठीक है, अब अगर V बराबर I into are put करते हैं ओम के नियम से, तो I into are हम V की जगह पे लिखेंगे, इंटू I into T पहले से है तो I into T हम लिख देंगे। I और I की क्या हो जाएगा, I square R T हो जाएगा। तो एक और फॉर्मूला मिला हमें विद्युत ऊर्जा का कि W बराबर आई स्क्वायर आर टी। ठीक है, इतनी बात आई समझ में। अब आप इसको अगर चेंज कर देंगे, यानी कि I बराबर क्या होता है ओम के नियम से V upon are, तो चूंकि आई स्क्वायर है तो V square upon R square लिखेंगे, तो I की जगह पे हम क्या कर देते हैं, V square upon R square कर देते हैं, और इंटू में are into T है तो are into T हम ज्यों का त्यों लिख देते हैं। अब एक आर से एक आर कट जाएगा तो फाइनली हमारा फॉर्मूला निकल के आएगा V square T upon R बराबर W। तो W का हमें तीन फॉर्मूला मिला, पहला एक्चुअली चार मिला, पहला W बराबर V into Q, दूसरा V into I into T, और तीसरा I square R T, और चौथा V square T upon R। ठीक है, तो ये फॉर्मूला हम समय समय पर न्यूमेरिकल सॉल्व करते वक्त यूज़ करेंगे, जैसा हमारा वैल्यूज़ दे, देगा। ठीक है, तो विद्युत ऊर्जा के टॉपिक को हमने अच्छे से डिस्कस किया कि विद्युत ऊर्जा एक प्रकार की ऐसी ऊर्जा होती है जो किसी चालक में विद्युत आवेश के प्रवाहित होने में व्यय होती है। अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट टॉपिक के बारे में डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक आपका विद्युत ऊर्जा तथा किलोवाट घंटा में संबंध है। ठीक है, देखिए क्वेश्चन इससे कैसे पूछेगा। क्वेश्चन ये पूछेगा कि V into Q द्वारा जो है V into Q का गुणनफल क्या कहलाता है। ऑप्शन में दे देगा कार्य अथवा व्यय ऊर्जा, दूसरा दे देगा आपका कुछ और दे देगा, फिर आपका बल दे देगा, कार्य दे देगा, जो भी है वो दे देगा। उसके अलावा आपको तीन ऑप्शन गलत दिए जाएंगे और एक सही दिए जाएंगे। तो आपको अगर ये पढ़े होंगे आपकी किया गया कार्य जो है वो विभवांतर और आवेश के गुणनफल के बराबर होता है, तो आप उसको सही से टिक कर पाएंगे। ठीक है, या फिर इसी फॉर्मूले को वहाँ पर रख देगा, कहेगा कौन सा फॉर्मूला सत्य है, तो आपको पहचान लेना होगा। तो अगर आपने ये थ्योरेटिकल लेक्चर देखा होगा तो बड़े आसानी से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। नेक्स्ट आपका टॉपिक आप देख पा रहे होंगे कि विद्युत ऊर्जा तथा किलोवाट घंटा में संबंध दिया गया है। देखिए विद्युत ऊर्जा और किलोवाट घंटा में क्या संबंध होता है, इस चीज़ को पढ़ने के उपरांत हम सारी चीज़ें समझ पाएंगे। यदि किसी परिपथ में विभवांतर भी प्रवाहित धारा आई है तथा टी समय के लिए प्रवाहित होती है वो धारा जो आई धारा है और विभवांतर भी है तथा टी समय के लिए प्रवाहित होती है, तो परिपथ में व्यय ऊर्जा क्या होगी। तो आप जानते हैं कि शक्ति बराबर होता है कार्य बटा समय, कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। तो अगर हम इसको W के रूप में निकालें तो W बराबर P into T लिख सकते हैं। इसका क्रॉस मल्टीप्लाई आप इसमें कर देंगे तो, तो W बराबर P into T, यानी कि W बराबर P मतलब क्या, विद्युत शक्ति, और T मतलब क्या, समय। तो W बराबर विद्युत शक्ति गुणे समय लिख सकते हैं, W बराबर P into T आप लिख सकते हैं। P बराबर एक और फॉर्मूला होता है V into I, ठीक है, ये सारी चीज़ें आप टेंथ में पढ़ चुके हैं। तो P बराबर V into I हम पुट कर देंगे तो, और T गुणनफल है तो T गुणा के रूप में भी हम इसको लगा देंगे। तो फाइनली हमारा क्या फॉर्मूला आ गया, W बराबर V into I into T. तो ये जो आया वो वाट घंटा आया, इसका मात्रक वाट घंटा होगा। लेकिन जैसे ही हम 1000 से डिवाइड करेंगे तो वो हमारा किलो वाट घंटा में कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि एक किलो वाट, एक किलो वाट बराबर कितना होता है, 1000 वाट होता है, ठीक है। तो एक वाट बराबर कितना हो जाएगा, एक बटा एक हज़ार किलो वाट, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ नहीं है तो इसका मतलब है एक है, तो एक वाट की जगह पे हम लिख देंगे एक बटा एक हज़ार किलो वाट। तो इस तरीके से हमारा W बराबर V into I into T बटे में एक हज़ार किलो वाट घंटा हमारा निकल के आ गया। तो ये आपका जो है वो विद्युत ऊर्जा और किलो वाट घंटा में संबंध है। इससे आप हमेशा ध्यान में रखिएगा ताकि आप न्यूमेरिकल्स जब सॉल्व करें तो आपको कहीं कोई परेशानी नज़र ना आए, ठीक है। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कार्य करने की दर क्या कहलाती है। तो मैंने आपको अभी फॉर्मूला बताया P बराबर W upon T, तो कार्य करने की दर क्या कहलाती है, शक्ति कहलाता है, पावर कहलाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको बस ध्यान में रखनी है। तो अगर आप छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान रखेंगे तो आपके क्वेश्चंस यहीं से बनते हैं। अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट टॉपिक के बारे में हम डिस्कस करते हैं। ये टॉपिक आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि विद्युत ऊर्जा की माप। विद्युत ऊर्जा की माप यानी कि इसको हम क्या समझेंगे कि विद्युत ऊर्जा जो है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो है उसको हम किस चीज़ से मेज़र करते हैं, उसको किस चीज़ में नापते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लिखा गया है कि एक किलोवाट घंटा वाले विद्युत शक्ति वाले परिपथ में एक घंटे में व्यय होने वाली ऊर्जा को एक किलोवाट या फिर एक यूनिट विद्युत ऊर्जा कहते हैं, ठीक है। अब आपको एक यूनिट विद्युत ऊर्जा की परिभाषा पूछ देगा या फिर एक किलोवाट किसे कहते हैं ये पूछ देगा। तो एक किलोवाट घंटा वाले किसी विद्युत शक्ति वाले किसी परिपथ में एक घंटे में जो व्यय ऊर्जा होगी उसे ही हम एक किलोवाट घंटा, एक किलोवाट कहेंगे या फिर एक यूनिट विद्युत ऊर्जा कहेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। इसके अलावा आप ये ध्यान रखेंगे कि विद्युत ऊर्जा की जो माप होती है वो किलोवाट घंटे में होती है, ठीक है। तो ये भी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या आता है कि एक किलोवाट घंटा क्या है।
एक किलोवाट घंटा ये है कि अगर कोई ऐसी विद्युत परिपथ है जो एक किलोवाट की है तो एक किलोवाट द्वारा विद्युत परिपथ, एक किलोवाट की किसी विद्युत परिपथ में एक घंटे में जितनी ऊर्जा व्यय होगी उसे ही हम एक किलोवाट घंटा कहेंगे, एक यूनिट विद्युत ऊर्जा कहेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं कि एक किलोवाट घंटा बराबर एक हज़ार वाट गुणे एक घंटा। ठीक है, तभी तो हुआ ये एक एक किलोवाट घंटा। ठीक है, अब ये देखिए एक हज़ार वाट है तो इसको इसी तरीके से रह दी, रहने दीजिए। एक घंटा को आप क्या लिख सकते हैं, साठ मिनट और साठ सेकंड। इसको सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो साठ गुणे साठ करना पड़ेगा, और साठ गुणे साठ कितना होता है, छत्तीस सौ होता है, और इंटू ये एक हज़ार है पहले से तो गुणा में हम एक हज़ार लिख देंगे। तो एक्चुअली हमारा एक किलोवाट घंटा बराबर आया तीन दशमलव छः गुणे दस पे पावर छः जूल। ठीक है, तो ये वैल्यू आप याद रखेंगे कि एक किलोवाट घंटा, एक किलोवाट घंटा बराबर होता है तीन दशमलव छः गुणे दस पे पावर छः जूल। ठीक है, ये वैल्यू कई बार आपके एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है, एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि एक किलोवाट घंटा यानी कि यूनिटों की संख्या बराबर, यहाँ पे वाट लिख दिया गया है, वोल्ट होगा, वोल्ट गुणे एम्पियर गुणे घंटा बटे में एक हज़ार। जैसा कि मैंने आपको वहाँ वहीं पे बताया था कि V into I into T बटे में एक हज़ार। तो इस तरीके से वोल्ट गुणे एम्पियर, V into आई क्या होता है, P होता है यानी कि वाट होता है, पावर होता है, पावर की इकाई वाट होती है। तो वाट गुणे घंटा बटे में एक हज़ार, ये भी आप एक किलो वाट घंटा बराबर याद रख सकते हैं। ठीक है, या फिर यूनिटों की संख्या जब निकालने के लिए कहेगा तो वाट गुणे घंटा बटे में एक हज़ार, ये फॉर्मूला याद रहेगा तो यूनिटों की संख्या आप निकाल पाएंगे। ठीक है, तो ये बड़े ही मेजर इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि मैंने आपको विद्युत ऊर्जा की माप वाले टॉपिक में कवर करा दिया। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट टॉपिक के बारे में डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक आपके स्क्रीन पे कुछ इस तरीके से है कि विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव, heating effect of electric current. ये क्या होता है? तो देखिए, किसी भी चालक में, किसी भी कंडक्टर में जब विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो उसके कारण वो गर्म हो जाता है, चाहे वो कम गर्म हो या अधिक गर्म हो। ठीक है, जब भी इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करेगी किसी भी चालक में तो वो गर्म हो जाता है और इसको ही विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव कहते हैं। ठीक है, यानी कि विद्युत धारा के प्रवाहित होने से ऊष्मा उत्पन्न होती है, तो इसे ही हम विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव कहते हैं, heating effect of electric current कहते हैं। ठीक है, अब इसकी गणना हम कैसे करेंगे, कैलकुलेशन कैसे करेंगे, तो इसके लिए आपको चीज़ें ध्यान रखनी है कि माना किसी चालक का प्रतिरोध आर है, उसका रेजिस्टेंस आर है, विभवांतर वी है यानी कि जो वोल्टेज आपका है वो आपका V है, यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस जो है, विभवांतर जो है वो V है, तथा इसमें I धारा T समय के लिए प्रवाहित की जाती है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि व्यय विद्युत ऊर्जा जो होगी वो V into I into T होगी। जैसा कि मैंने आपको फॉर्मूला पहले ही बताया था, W बराबर V into I into T, इसके पहले वाले टॉपिक्स में हमने डिस्कस कर लिया है। तो व्यय ऊर्जा बराबर V into I into T हमने लिख दिया। अब T समय में जो ऊष्मा उत्पन्न होगी उस विद्युत धारा के प्रवाहित प्रवाह के कारण, वो होगी T समय में उत्पन्न ऊष्मा H होगी, और H बराबर हो जाएगा W बटा चार दशमलव दो। ठीक है, अब W का चूंकि मान एक्चुअली हमने यहाँ पे निकाल रखा है V into I into T, तो यहाँ पे W की जगह पे हम V into I into T put कर देते हैं और बटे में चार दशमलव दो हो गया। ठीक है, अब V बराबर I into R put करेंगे तो W का एक और फॉर्मूला होता है I square R T, तो हम V into I into T की जगह पे I square R T और बटे में चार दशमलव दो लिख देंगे। अब एक और फॉर्मूला होता है V, W का, वो होता है V square T upon R. ठीक है, तो जैसे ही हम V square T upon R लिखेंगे तो फाइनली हमारा आ जाएगा कि W बराबर उत्पन्न ऊष्मा H बराबर V square T upon चार दशमलव दो इंटू आर कैलोरी. ठीक है, तो जब भी हम इसकी वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो उसका मान किस में आएगा, कैलोरी में आएगा। H बराबर यानी कि T समय में उत्पन्न ऊष्मा बराबर। ठीक है, तो ये चीज़ें बस आपको ध्यान में रखनी है। ये फॉर्मूला आप ध्यान में रख लीजिएगा, ये तीनों फॉर्मूला आपके न्यूमेरिकल के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सारे न्यूमेरिकल इन्हीं फॉर्मूलाज पे आधारित हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और कुछ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में डिस्कस करते हैं, जैसे कि विद्युत बल्ब, फ्यूज, ऊष्मक ऐसे उपकरण है जो विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित हैं। ये जो विद्युत बल्ब आप देखते हैं आपके घरों में, फ्यूज़ ऊष्मक देखते हैं, ठीक है, फ्यूज़ देखते हैं, ऊष्मक देखते हैं, ये एक ऐसे उपकरण होते हैं जो विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित होते हैं। ठीक है, तो इसके बारे में भी कुछ डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि इससे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। सबसे पहले डिस्कस करते हैं विद्युत बल्ब के बारे में कि विद्युत बल्ब क्या होता है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं, आप अपने घर में भी देखे होंगे कि ये एक कांच का गोला होता है जिसमें वैक्यूम भरा होता है, निर्वात होता है। ठीक है ना, इसमें टंगस्टन का एक धातु का, टंगस्टन धातु का एक फिलामेंट होता है जिसका गलनांक बहुत ऊंचा होता है। अब ये देखिए, ये जो लाइन है इससे दो बार आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि जो फिलामेंट होता है विद्युत बल्ब में वो किसका बना होता है, तो वो किसका बना होता है, टंगस्टन का। तो आप इसे हमेशा ध्यान रखेंगे। दूसरी चीज़ ये पूछी जाती है कि बल्ब में जो टंगस्टन लगा होता है उसका गलनांक कैसा होता है, उच्च होता है, निम्न होता है, या साधारण होता है, या फिर ज़ीरो होता है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि इसका गलनांक बहुत ऊंचा होता है। ठीक है, क्योंकि जब ज़्यादा इसका जो करंट का मान ज़्यादा करेंगे, यानी कि गलनांक ज़्यादा होगा, यानी कि उसका बहुत ज़्यादा ताप दिया जाएगा, तब वो उसकी फ्यूज जो है वो गलेगी, फिलामेंट जो है वो गलेगा, टंगस्टन गलेगा, जिससे हमारा बल्ब फ्यूज हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसलिए इसका जो है वो गलनांक बहुत ऊंचा रखा जाता है, क्योंकि जितने अगर मीडियम लेवल पे हमारा करंट रहेगा, मीडियम लेवल पे तापमान का मान रहेगा, तो इस स्थिति में हमारा ये बल्ब फ्यूज़ नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए गलनांक बहुत ऊंचा होता है, लगभग कितना होता है, 3400 डिग्री सेल्सियस होता है। तो ये बात आप हमेशा ध्यान में रखेंगे, ठीक है। सामान्यतः यह 2100 डिग्री सेल्सियस पर यह फिलामेंट वाष्पित हो जाता है, परंतु बल्बों में नाइट्रोजन या आर्गन आदि गैस भरे जाने से यह वाष्पीकृत नहीं होता है। अब यहाँ पे एक और यहाँ इस वाले लाइन में इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है कि विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है, तो वो है नाइट्रोजन या फिर आर्गन। तो इसे आप हमेशा ध्यान रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ठीक है। तो यहाँ पे विद्युत बल्ब वाला सेक्शन हमारा खत्म होता है। नेक्स्ट आपका है फ्यूज़। फ्यूज़ क्या होता है? तो फ्यूज़ देखिए, यह टीन तथा तांबा एवं सीसा के मिश्र धातु का होता है, जिसका गलनांक यानी कि जिसका गलनांक है वो बहुत कम होता है। अब फ्यूज का गलनांक कम इसलिए होता है क्योंकि अगर धारा का मान ज़्यादा हो जाए तो इससे वे टूट जाए, वो गल जाए और गल के पूरे परिपथ में सप्लाई को रोक दे, जिससे हमारे कोई अन्य यंत्र जो हैं वो प्रभावित ना हो, खराब ना हो, ठीक है। इसीलिए फ्यूज तार का गलनांक कम होता है, ठीक है। इसको आप ट्रिक से भी याद कर सकते हैं, एफ जी एल, यानी कि फ्यूज तार का एफ मतलब फ्यूज का गलनांक, जी से गलनांक, एल से लो होता है। एफ जी एल आप हमेशा याद रखेंगे, फ्यूज तार का गलनांक कम होता है। इसके अलावा विद्युत बल्ब में जो फिलामेंट लगा होता है उसका गलनांक कैसा होता है, बहुत ज़्यादा होता है, बहुत उच्च होता है। ये चीज़ आप हमेशा ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं बता रहा हूँ आपको। तो यहाँ पे कहेंगे कि यदि किसी परिपथ में धारा का मान बढ़ जाता है तो यह फ्यूज, चूंकि इसका गलनांक बहुत कम है, वो गलकर परिपथ को परिपथ तोड़ देता है और उपकरण खराब होने से बच जाते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने बताया आपको फ्यूज़ से रिलेटेड। क्वेश्चन ऐसे पूछेगा कि फ्यूज़ तार का गलनांक कैसा होता है, फ्यूज़ तार किन मिश्र धातुओं से मिलकर बना होता है, ठीक है, किसका मिश्र धातु होता है, यानी कि किन धातुओं का मिश्र धातु होता है, ठीक है। तो आप ये कहेंगे कि ये टीन, तांबा तथा सीसा का एक मिश्र धातु होता है, ठीक है ना। तो ये भी बहुत मेजर पॉइंट है। अब तीसरा आपका है विद्युत उष्मक या विद्युत हीटर, ठीक है। विद्युत हीटर के बारे में बात करेंगे तो देखिए, चीनी मिट्टी के प्लेट पर बने खांचों में निकिल तथा क्रोमियम के मिश्र धातु नाइक्रोम का सर्पिलाकार तार लपेटकर हीटर बनाए जाते हैं। इनमें उच्च ताप पर बिना पिघले गर्म होने का गुण होता है।
ध्यान रहे कि नाइक्रोम का प्रतिरोध बहुत अधिक अर्थात तांबे से लगभग छः गुना होता है। क्वेश्चन यहाँ पे इंपॉर्टेंट मिलता है कि जो विद्युत हीटर होता है उसमें जो तार होता है वो किसका बना होता है, तो मिश्र धातु नाइक्रोम का बना होता है। किसका मिश्र धातु? निकिल और क्रोमियम के मिश्र धातु का बना होता है। तो ये दो पॉइंट्स आप याद रखेंगे। इसके अलावा इसमें उच्च ताप पर बिना पिघले गर्म होने का गुण रहता है, ठीक है, तो ये भी बात आप ध्यान रखेंगे। और यहाँ पे एक और मेजर पॉइंट है कि नाइक्रोम का प्रतिरोध बहुत अधिक होता है। तो ये कई पॉइंट्स हैं जो कि कोई एक आप टॉपिक से कई पॉइंट्स ले सकते हैं और उसे हमेशा याद रख सकते हैं, क्योंकि सारे टॉपिक से ही क्वेश्चन बने बनाए जाते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट के बारे में डिस्कस करते हैं। लास्ट पॉइंट आपका ये है कि सामर्थ्य या शक्ति, पावर। पावर क्या होता है? तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि किसी विद्युत परिपथ में विद्युत ऊर्जा के व्यय होने की दर को विद्युत सामर्थ्य कहते हैं, ठीक है, या फिर कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। P बराबर W बटा T इसका फॉर्मूला होता है। सामर्थ्य बराबर ऊर्जा यानी कि W और बटे में समय यानी कि T, ठीक है। तो इसके हिसाब से ऊर्जा का इकाई क्या होता है? जूल होता है, और बटे में समय की इकाई क्या होता है? सेकंड होता है। तो जूल प्रति सेकंड आपका सामर्थ्य का वैल्यू हो गया, पावर की वैल्यू, पावर की यूनिट हो गई, मात्रक हो गया, ठीक है। जूल प्रति सेकंड अथवा वाट भी आप कई जगह पाएंगे, कई जगह लिखा हुआ आपको मिलेगा, ठीक है। एक्चुअली वाट ही ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। उसके अलावा आप देख सकते हैं कि W बराबर एक फॉर्मूला मैंने आपको बताया था V into Q। तो जब W बराबर V into Q रखेंगे तो V into Q और बटे में T हो जाएगा, ठीक है। V बराबर अगर I into R लिख देंगे आप, ठीक है, या फिर आप यहाँ पे लिखेंगे कि इसको I square are वाट भी आप लिख सकते हैं। कैसे? आप देखिए यहाँ पे V बराबर I into are put कर दीजिए और Q बराबर I into T put कर दीजिए और बटे में T है, T से T cut जाएगा, I into I कितना हो जाएगा, I square हो जाएगा और R, तो I square are वाट आपका हो जाएगा। या फिर I बराबर V upon are करें तो I square है तो चूंकि V square upon R square into R हो जाएगा, R से R cut जाएगा तो V square बटे में R वाट आपका बचेगा। वाट क्यों हो रहा है? क्योंकि ये P का फॉर्मूला है, सामर्थ्य यानी कि पावर का फॉर्मूला है, ठीक है। तो सामर्थ्य के अन्य मात्रक आप और भी याद कर सकते हैं कि एक किलोवाट बराबर एक हज़ार वाट होता है, ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे बता रहा हूँ क्योंकि न्यूमेरिकल्स में ये बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं कि एक किलोवाट बराबर कितना वाट होता है। तो एक किलोवाट बराबर एक हज़ार वाट होता है, एक मेगावाट बराबर दस पे पावर छः वाट होता है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो कि आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन में दो से तीन बार पूछा गया है कि एक अश्वशक्ति एक हॉर्स पावर बराबर कितना होता है, तो सात सौ छियालीस वाट होता है। तो ये सभी वैल्यूज़ को आप हमेशा ध्यान में रखेंगे। आप यहाँ पे मैंने एक और चीज़ बताया कि एक किलोवाट घंटा बराबर आपको हमेशा ध्यान रखना है कि तीन दशमलव छः गुणे दस पे पावर छः जूल होता है। एक किलोवाट घंटा बराबर तीन दशमलव छः गुणे दस पे पावर छः जूल होता है। तो ये भी कई मेजर पॉइंट मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, ये थियोरेटिकल लेक्चर आपको अच्छा लगा और आप फ्यूचर में इसी तरीके की वीडियोस देखना चाहते हैं चैप्टर वाइज, तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और आप सभी से आग्रह है कि अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए और सबसे इम्पॉर्टेंट अपने सभी दोस्तों में इसे ज़रूर शेयर कीजिए और बताइए अपने दोस्तों को कि Pandey ji Technical चैनल पे इसी तरीके की ज़बरदस्त तैयारी कराई जा रही है। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपना राय हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।